Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. और आज मैं आपको क्लास 11 का थर्मोडायनेमिक्स पढ़ा रहा हूँ। थर्मोडायनेमिक्स का हमारा जो सीरीज चल रहा है 11 क्लास का, जो हमने सेशन 2022 के लिए जो क्लास दिया आपको, उसके कुछ टॉपिक बचे हैं, उसका पार्ट है ये। हमने 2023 के लिए LIVE CLASS स्टार्ट कर दिया, आपको मालूम है, जिसको हम बिल्कुल जीरो से स्टार्ट किए हैं बेसिक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट से। तो जितने भी स्टूडेंट टेंथ क्लास से इलेवेंथ क्लास मूविंग स्टूडेंट हैं, जो जस्ट अभी इलेवेंथ क्लास में आए हैं, वो सभी स्टूडेंट्स हमारा physics का क्लास होता है इवनिंग में एट टू नाइन, जो कि रेगुलर LIVE CLASS होता है, उस क्लास को आप ज्वाइन करिए। और ऐसे स्टूडेंट्स जो अभी कॉम्पिटिटिव का प्रिपरेशन कर रहे हैं, इलेवेंथ क्लास पास हो चुके हैं, उनको ये जो मेरा सीरीज चल रहा है इसको मैं कोर्स कंप्लीट करूंगा, तो थर्मोडायनेमिक्स के आप पार्ट को कंप्लीट करिए। जिनका नीट का भी आगे एग्जाम है या ट्वेल्थ क्लास में जिन लोग पहुंच गए, उनके लिए क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आज का क्लास में जो आपको पढ़ाने वाला हूं वो थर्मोडायनेमिक्स का थर्ड पार्ट है, जिसमें हम कार्नो इंजन, हीट इंजन पढ़ेंगे, जो कि थर्मोडायनेमिक्स का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। थर्मोडायनेमिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट कोई टॉपिक यदि होता है तो कार्नो इंजन होता है, हमेशा उसमें से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए, तो मैं आपको सबसे पहले अपना एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूं कि मेरा अनअकैडमी में रेगुलर स्पेशल क्लास होता है। ये special class complete free class होता है। इस क्लास को आप ज्वाइन करके कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर सकते हैं। ये क्लास मेरा जो स्पेशल क्लास होता है, जिसका टाइमिंग है नाइन पी एम इवनिंग में, आज होगा इसका क्लास। इस क्लास में मैं आपको नीट, आई I T, JEE, NDA के लेवल का क्वेश्चन कराता हूँ कॉन्सेप्ट के साथ साथ। अभी हम इसमें ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस पर चल रहे हैं, जिसमें हम मैग्नेटिज्म पढ़ रहे हैं। तो जितने भी स्टूडेंट अभी कमिंग नीट एग्जाम या आईआईटी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। इस क्लास को आप ज्वाइन करो। इस क्लास का लिंक आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर मिलेगा और इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर इस क्लास का लिंक भी मिलेगा। इस क्लास को आप ज्वाइन करने के लिए मेरा रेफरल कोड यूज़ करिए, जेपी सर लाइव। ये कोड यदि आप यूज़ करते हैं तो क्लास एंटर कर सकेंगे। और साथ ही आपको यदि सब्सक्रिप्शन पर टेन परसेंट का डिस्काउंट चाहिए, यदि आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो वहाँ पर आप टेन परसेंट का डिस्काउंट पाएंगे इस कोड को यूज़ करके, जेपी सर लाइव। तो ये कोड आप यूज़ कर लीजिए, सब्सक्रिप्शन पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। ओके, तो ये क्लास आप जरूर ज्वाइन करो। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का क्लास है। यहाँ पर कंप्लीट हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पैटर्न पर आपको पढ़ाते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, यह क्लास आपके लिए कम्प्लीटली फ्री है, इसके लिए कोई फी भी आपको पेड नहीं करना है। ओके, चलिए तो अब हम आज स्टार्ट करें थर्मोडायनेमिक्स का।
कार्नो इंजन, या सबसे पहले अपन कहेंगे उष्मा इंजन, उष्मा इंजन, हीट इंजन, उष्मा इंजन, हीट इंजन। देखिए हीट इंजन क्या है, नाम से स्पष्ट है। इंजन को चलाने के लिए हमको बहुत से ईंधन की आवश्यकता होती है, पेट्रोल, डीजल, सीएनजी, बहुत से सोलर, आजकल बैटरी से। उसी तरह से एक इंजन ऐसा है जो हीट से चलता है। आपको मालूम है कि जेम्स वाट ने हीट इंजन बनाया, ट्रेन चलाया उससे। तो एनर्जी के जो बहुत से रिसोर्स होते हैं उसमें से जो सबसे पहले जो इंजन बना, पेट्रोल डीजल से पहले भी हम जिस इंजन के बारे में सोच सके वो हीट इंजन था, उष्मा इंजन। तो हीट इंजन जो होता है वह उष्मा से चलने वाला इंजन होता है। यहाँ पर हम इसका कंप्लीट स्टडी करेंगे कि हीट इंजन क्या होता है, कैसे काम करता है और किस तरह से हम इसको यूज करते हैं ना। तो हीट इंजन तो सबसे पहले हम देखें कि हीट से चलने वाला इंजन होता है और इसका जिस जिस जिन जिन चीज़ों को लेकर हीट इंजन को बनाया जाता है उसमें चार महत्वपूर्ण चीज़ होते हैं, चार महत्वपूर्ण पार्ट होता है। उस पार्ट को हम पढ़ लें और इस बेस पर फिर, फिर कार्नो इंजन को पढ़ेंगे। तो हीट इंजन में होता क्या है, देखिए आपको मैं विथ फिगर इसको समझा दूं। ये जो आप चार बॉक्स देख रहे हैं इसमें ये है, सबसे पहले सपोज इसमें कोई गैस भरा हुआ है, ठीक है, या कोई भी मटेरियल उसमें भरा हुआ है, गैस ही भरा हुआ है। इसके बाद तीन बॉक्स जो आप देख रहे हैं इसमें ये पहला जो है वह टी वन डिग्री सेल्सियस पर है और इसको हम बोलते हैं स्रोत, सोर्स कहलाता है। दूसरा कहलाता है वर्किंग सब, ये कहलाता है कुचालक प्लेटफॉर्म। यह एक प्लेट है, कुचालक प्लेटफॉर्म, इंसुलेटिंग प्लेटफॉर्म कहा जाता है। और यह है टी टू डिग्री सेल्सियस पर, जिसको हम कहते हैं सिंक।
इंग्लिश में भी सिंक। ये गैस है जो कि वर्किंग सब्सटेंस है, कार्यकारी पदार्थ है। अब ये तीनों है क्या चीज, इसको आप ध्यान से समझो। ये कार्यकारी पदार्थ है मतलब इसमें गैस भरा हुआ है जिसमें संपीड़न होगा या एक्सपांशन होगा, मतलब विस्तार होगा। ये स्रोत है। स्रोत की विशेषता क्या है? स्रोत हम उसे कहते हैं जिसको आप जितना चाहे उतना हीट दे सकते हो, उसके टेम्परेचर पर कोई परिवर्तन नहीं होता। क्लियर? स्रोत वो है जिसको हम जितना चाहें उतना हीट उसको दे दें या उससे ले लें। दे दें तो नहीं कहना चाहिए, ले लें, क्योंकि सोर्स है वो, देते नहीं लेते हैं उसे स्रोत से। तो स्रोत टी वन डिग्री सेल्सियस पर माना जाता है और हम इससे जितना चाहें उतना उष्मा ले सकते हैं, उसके ताप पर कोई परिवर्तन नहीं होगा। जैसे समुद्र, समुद्र से अपन थोड़ा सा पानी निकाल लें तो आपको मालूम है कि उसके मात्रा पर कोई परिवर्तन नहीं होगा, नेग्लिजिबल होगा। इसके बाद है कुचालक प्लेटफॉर्म। कुचालक प्लेटफॉर्म एक ऐसा पोजीशन है जहां पर यह प्लेटफॉर्म न तो किसी से उष्मा लेता न किसी को उष्मा देता, मतलब यह प्लेटफॉर्म न उष्मा लेता न उष्मा देता, इसको इंसुलेटिंग प्लेटफॉर्म या कुचालक प्लेटफॉर्म कहते हैं। यह है सिंक। सिंक स्रोत का ठीक उल्टा होता है। सिंक क्या करता है, आप जितना चाहे उतना उष्मा उसको दे सकते हो, उसके ताप में कोई वृद्धि नहीं होती। सिंक और स्रोत उल्टा, ध्यान से सुना, स्रोत से जितना चाहे ले सकते हैं, ताप नियत रहता है। सिंक को जितना चाहे दे सकते हैं, उसका ताप नियत होता है। ठीक है, इस तरह से हम इसको डिफाइन करते हैं। अब इसको देखो करते क्या है, सबसे पहले ये गैस को लाके इस सिलेंडर को, सपोज ये सिलेंडर है, इसमें पिस्टन लगा हुआ है सपोज ये, और ये पिस्टन अप एंड डाउन हो सकता है, ऊपर नीचे हो सकता है, पिस्टन है ऐसा। अब हम क्या किए, सबसे पहले उसको हम स्रोत में ला के रखें, पहला कंडीशन, स्रोत में ला के इसको रखें। तो जैसे ही इस कार्यकारी पदार्थ को हम स्रोत में ला के रखेंगे तो ये क्या करेगा, स्रोत से उष्मा लेगा, और उष्मा लेने के बाद क्या होगा, गैस में विस्तार शुरू होगा, प्रसार शुरू होगा। तो सबसे पहले जो होता है वह होता है प्रसार, और चूंकि ताप नियत रहता है तो वह होगा समतापी प्रसार। ये होगा समतापी प्रसार, आइसोथर्मल एक्सपांशन कहते हैं। तो पहले नंबर में इसमें क्या होगा, समतापी प्रसार होगा। अब हमने क्या किया, उसको वहां से हटा के अब इसको हम दूसरे नंबर में यहां रख दिया, ये सेकंड लिख दिया। तो सेकंड नंबर में हमने क्या किया, उसको कुचालक प्लेटफॉर्म पर ला के रख दिया। जैसे कुचालक प्लेटफॉर्म पर हम ला के रखेंगे तो उसका उष्मा नियत हो जाएगा, क्योंकि यह प्लेटफॉर्म उष्मा ना तो लेता ना तो देता, तो हीट यहाँ पर क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा, उष्मा नियत हो जाएगा। और उष्मा नियत होने के कारण प्रसार तो यहाँ पर जारी रहेगा, लेकिन वो होगा रुद्धोष्म प्रसार, ये कहलाएगा रुद्धोष्म प्रसार।
ये फिर तीसरा, तीसरा नंबर में आप देखो, अब हमने क्या किया, इसको यहाँ से हटा के सिंक में ला के रख दिया। तीसरा स्टेज है, अब इसको सिंक में ले जाके रख दिया। तो सिंक में क्या होने वाला है देखो, सिंक मैंने क्या बताया कि सिंक को जितना चाहे उतना उष्मा हम दे सकते हैं, उसके ताप में वृद्धि नहीं होती। तो सिंक क्या करेगा, इस गैस के उष्मा को अवशोषित करेगा, जिसके कारण गैस का पिस्टन नीचे आएगा, मतलब उसमें संपीड़न स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन ताप टी टू पर नियत रहेगा। तो इस प्रकार से तीसरा स्टेज होगा समतापीय, समतापी संपीड़न, ये कहलाएगा समतापी संपीड़न। और चौथे नंबर में आप देखो, ये फोर्थ नंबर में, तो फोर्थ नंबर में हम क्या करते हैं, इसको पुनः यहाँ से लाके यहाँ रख देते हैं। ये चौथे नंबर में, चौथे नंबर में यहाँ से पुनः लाके कुचालक प्लेटफॉर्म में रख देते हैं। वे स्टेप को ध्यान से आप समझते जाना किसके बाद क्या किए हैं। तो जैसे ही हम उसको कुचालक प्लेटफॉर्म में ला के रखेंगे तो नेचुरली कुचालक प्लेटफॉर्म न उष्मा देता न लेता, तो वहां पर जाके उष्मा नियत हो जाएगा, और उष्मा नियत होने पर क्या बन जाएगा, वह रुद्धोष्म हो जाएगा। पुनः वह रुद्धोष्म अवस्था में आ जाएगा, और रुद्धोष्म, और चूंकि उसमें संपीड़न हो रहा है तो ये कहलाएगा रुद्धोष्म संपीड़न। और ये जो कार्यकारी पदार्थ है वो पुनः अपनी प्रारंभिक स्थिति में वापस आ जाता है जहां से हमने उसको शुरुआत किया है। ये है हीट इंजन का वर्किंग स्टेप्स, काम करने का तरीका। क्लियर? और इस प्रकार से एक चक्र पूरा होता है, और एक चक्र पूरा होने के कारण क्या कहते हैं हम इसको, साइक्लिक ऑर्डर कहते हैं, चक्रीय क्रम कहते हैं। देखो, इसके पहले आपने मेरा जो इसका फर्स्ट और सेकंड पार्ट पढ़ा है थर्मोडायनेमिक्स का, वो पार्ट यदि आपका तैयार नहीं है तो ये टॉपिक आपको समझने में प्रॉब्लम होगा। इसलिए जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, उसने यदि फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके पहले सेकंड और फर्स्ट पार्ट को आप रिवाइज करो, फिर यहाँ एंट्री करना। और आपने वो दोनों देख लिया है तो नो डाउट आपको सब कुछ समझ में आएगा, क्योंकि ये सब चीज़ मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ। ठीक है, पांच प्रकार के प्रक्रम पढ़ा चुका हूँ, समतापी प्रक्रम, रुद्धोष्म प्रक्रम, चक्रीय प्रक्रम और समतापी प्रक्रम और समदाबी प्रक्रम। ये पांच प्रक्रम हम पढ़ चुके हैं। थर्मोडायनेमिक्स के फर्स्ट लॉ पर हम उसको कंप्लीट अप्लाई कर चुके हैं। उसके बाद हमने पढ़ा है समतापी प्रक्रम में किया गया कार्य, फिर हमने पढ़ा है रुद्धोष्म प्रक्रम में किया गया कार्य। तो ये सब पहले पढ़ा जा चुका है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जो इन चीज़ों की पढ़ाई नहीं किए हैं, मेरा सजेशन है कि सबसे पहले आप उनको करो, फिर ये अपने आप तैयार होगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये मैंने आपको हीट इंजन का स्टेप बताया। अब यहाँ पर इसकी जो दक्षता होती है, उष्मा इंजन की दक्षता, इफिशियंसी, ऊष्मा इंजन की जो दक्षता है, इस दक्षता को हम रिप्रेजेंट करते हैं ईटा से, और ईटा इक्वल टू होता है W अपॉन क्यू वन, जहां पर W किया गया कार्य है और W अपॉन क्यू वन, और क्यू वन क्या है, उसको दी गई ऊष्मा है। तो जब हम ऊष्मा इंजन से कार्य लेते हैं तो हम जितना कार्य करते हैं उस कार्य में उसको दी गई ऊष्मा को डिवाइड कर देते हैं, तब हमको मिल जाता है उसकी दक्षता। दैट इक्वल इसको सॉल्व करें तो W1 होता है वह Q1 माइनस क्यू टू के बराबर होता है, Q1 माइनस क्यू टू और अपान ये हो गया क्या Q1, Q1 माइनस क्यू टू किए गए कार्य के बराबर होता है, जहां पर Q1 उसको दी गई ऊष्मा है जितना हम देते हैं, और Q2 क्या है, व्यय ऊष्मा है। तो Q1 माइनस क्यू टू क्या होता है, किया गया कार्य के बराबर होता है। अब दोनों को अलग अलग हम इसमें डिवाइड कर दें तो Q1 में Q1 कट जाएगा और 1 माइनस क्या हो जाएगा ये Q2 अपॉन क्यू वन। इस प्रकार से किसी भी किसी भी ऊष्मा इंजन की जो दक्षता होती है वो दक्षता 1 minus Q two upon Q one के बराबर होता है। ठीक है, ये तो हो गया हमारा हीट इंजन। अब कार्नो नाम के साइंटिस्ट ने इस हीट इंजन के कॉन्सेप्ट को लेकर एक इंजन बनाया जिसको हम कार्नो इंजन या कार्नो साइकिल के नाम से जानते हैं। तो अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे कार्नो इंजन या कार्नो साइकिल और उसकी दक्षता की गणना करेंगे। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये generally teachers school school exam में ये पूछते हैं कि कार्नो इंजन क्या है, कार्नो इंजन की दक्षता की गणना कीजिए। ठीक है, या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसके फाइनल इक्वेशन से, इसके फार्मूले से क्वेश्चन आता है। चलिए तो हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करें, कार्नो इंजन। बहुत ध्यान से समझना है इसको। कार्नो का इंजन, कार्नोट्स इंजन। तो कार्नो इंजन ने इसी क्रम को लिया, ये जो मैंने अभी आपको बताया ये कार्नो साइकिल है, यही कार्नो इंजन लिया कि समतापी प्रसार किया, रुद्धोष्म किया, समतापी संपीड़न, रुद्धोष्म संपीड़न किया, और इसको हम एक ग्राफ के हेल्प से समझ सकते हैं कि ग्राफ के हेल्प से किस प्रकार से इसको बनाया गया। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम एक ग्राफ बना लें, इसके लिए एक सूटेबल ग्राफ बना लें। ग्राफ ही इसका सब कुछ है, ग्राफ से ही पूरा इसका एक्सप्लेनेशन है। तो ग्राफ आप लोग ध्यान से समझना, कार्नो इंजन का ग्राफ है ये। इस तरह का ग्राफ इसमें मिलते हैं, कार्नो इंजन में इस तरह का ग्राफ मिलेगा। और ये क्या क्या शो करता है देखो, प्रेशर और वॉल्यूम को हम एक्स और वाई एक्सिस में रिप्रेजेंट कर दें। ये सपोज वॉल्यूम है, ये सपोज प्रेशर है, दोनों एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। यहाँ पर यहाँ पर व्युत्क्रमानुपाती है, सॉरी P one we one है ये, ये पॉइंट, ये पॉइंट सपोज ए है, ये पॉइंट सपोज बी है, ये सी है, ये पॉइंट सपोज डी है। यहाँ पर प्रेशर P1 वॉल्यूम V1 है, यहाँ पर प्रेशर P2 वॉल्यूम V2 है, यहाँ पर प्रेशर P3 वॉल्यूम V3 है। क्लियर? इसमें इसको प्रेशर इसको वॉल्यूम ले लो, P को पहले लिखा तो उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है, लेकिन प्रॉपर ऑर्डर में ही लो। प्रेशर को पहले लिया है तो ये प्रेशर शो कर रहा है और ये शो कर रहा है किसको, वॉल्यूम को। क्लियर? और ये डी पॉइंट है, ये क्या है, P4 V4 है। इस तरह से ये चार पॉइंट हैं। ए से बी तक, ए से बी तक हम टेम्परेचर को सपोज T1 ले लिए, फिर बी से सी तक भी टेम्परेचर वही रहेगा, समतापी है। फिर सी से डी तक संपीड़न स्टार्ट हुआ तो टेम्परेचर T2 हो गया, फिर डी से ए तक पुनः क्या हो गया, T2 हो गया। तो ये सबसे पहले हम इसको कंसीडर कर लेंगे कि कौन कौन सा वैल्यू क्या है, ठीक है। यहाँ से ए बी समतापी है, फिर बी सी रुद्धोष्म है, फिर सी डी समतापी है, फिर ये क्या है, रुद्धोष्म है। जो अभी मैंने आपको पढ़ाया वही कंप्लीट आर्डर है। तो एक एक करके हम इसके किए गए कार्य की गणना करेंगे, ठीक है। जब इसके किए गए कार्य की गणना करेंगे तो समतापी के लिए किया गया कार्य और रुद्धोष्म के लिए किया गया कार्य, ये आपको पहले से पता होना चाहिए कि किस प्रोसेस के लिए हम कितना कार्य करते हैं। तो समतापी प्रक्रम में किया गया कार्य जो होता है W equal to R T log V one upon V two, V two upon V one, और रुद्धोष्म के लिए किया गया कार्य R upon gamma minus one under bracket T one minus T two, ये आपको हमने इसके ठीक पहले वाले क्लास में पढ़ाया है। तो सबसे पहले हम एक एक करके गणना स्टार्ट करते हैं। देखो कैलकुलेशन, कैलकुलेशन या आप गणना लिख सकते हो। अब हम इसकी गणना करें तो पहला जो कैलकुलेशन होगा हमारा वह है समतापीय, ध्यान से समझना बहुत बड़ा डेरिवेशन है, समतापी प्रसार ग्राफ, और ग्राफ का नाम क्या होगा, ए से बी, ए से बी, इसके लिए समतापी प्रसार। तो यहाँ पर पूरा हम कंसीडर कर लेंगे, मान लेंगे कि समतापी प्रसार में बिंदु ए पर प्रेशर P1 है, वॉल्यूम V2 है, बिंदु बी पर प्रेशर P2 वॉल्यूम V2 है, और इनके बीच का क्या ताप क्या है, T1 है। तो यहाँ पर किया गया कार्य, समतापी प्रसार में कार्य, समतापी प्रसार में हम किया गया कार्य निकालें जिसको हम W1 से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जो कि Q1 के बराबर होगा, और W1 बराबर क्या होता है, समतापी प्रसार में किया गया कार्य होता है RT, तो RT1 और लाग ये हो जाएगा V2 अपॉन V1। चूंकि प्रसार हो रहा है तो आयतन ज़्यादा है, V2 बाद में ज़्यादा होगा और V1 पहले कम था, क्योंकि प्रसार होने पर आयतन पहले बाद में ज़्यादा होगा, पहले कम था तभी प्रसार होगा। ये हो जाएगा रिलेशन नंबर फर्स्ट। ये हमने निकाल लिया समतापी प्रसार के लिए। अब इसी प्रकार के, इसी प्रकार से ये सब फार्मूला हमारा पढ़ा हुआ है ना, ये कहाँ से आया नहीं समझना। यदि आपको लगे कि कहाँ से आया तो ठीक इसका पार्ट टू को देखो, वहां पर मैंने इसको एक्सप्लेन किया है, पूरा डिराइव किया है ना इस फार्मूले को वहां पर। इसके बाद रुद्धोष्म प्रसार, रुद्धोष्म प्रसार ग्राफ क्या है देखो यहाँ पर बी से सी तक, बी से सी तक रुद्धोष्म प्रसार हो रहा है, बी सी कार्य है। और यहाँ पर किया गया कार्य हम निकालेंगे, किया गया कार्य इसको हम यदि W2 कह दें तो W2 इक्वल टू होता है R upon gamma minus one under bracket T one minus T two. ये होता है रुद्धोष्म प्रसार में किया गया कार्य, R upon gamma minus one T one minus T two. ये फार्मूला भी हमने डिराइव किया है। ये हो गया रिलेशन नंबर टू। ओके, तो सबसे पहले ये जो मैं पीछे समझाया उसी ऑर्डर पर चल रहे हैं। पहले समतापी प्रसार में किया गया कार्य निकाला, फिर रुद्धोष्म प्रसार में किया गया कार्य निकाला। अब तीसरा क्या है, समतापी संपीड़न। तीसरा पॉइंट है समतापी संपीड़न। समतापी संपीड़न ग्राफ क्या है देखो यहाँ पर, समतापी संपीड़न ग्राफ है बी से डी तक, तो उसका नाम क्या हो जाएगा बी डी, बी डी। और इसमें हम किया गया कार्य निकालें तो समतापी संपीड़न में किया गया कार्य, समतापी है, इसको हमने ले लिया W three इक्वल टू, हम इसको Q2 के बराबर लेंगे, Q2 होता है, और इक्वल टू हो जाएगा क्या, तो आर टी टू लाग। अब चूंकि संपीड़न हो रहा है तो पहले आयतन अधिक था, बाद में आयतन कम हो गया, अधिक ऊपर रहेगा कम नीचे रहेगा, हमेशा ध्यान रखना। लाग में बड़ा वैल्यू ऊपर रहेगा और छोटा वैल्यू नीचे नहीं तो निगेटिव हो जाएगा। तो ये हमने निकाल लिया समतापी में किया गया कार्य, रिलेशन नंबर थर्ड। और इसके बाद हम निकाल लेते हैं चौथा रुद्धोष्म, रुद्धोष्म संपीड़न, जो कि क्या है डी ए, पुनः अपने प्रारंभिक स्थिति में वापस आ जाएगा। और इसका जो वैल्यू होगा, इस पर जो किया गया कार्य होगा जिसको हम डब्ल्यू फोर कहते हैं, इक्वल टू हो जाएगा R upon gamma minus one, यह तो वही होगा T one minus T two. ये ये हो गया रिलेशन नंबर फोर। तो ये हमने तीनों प्रोसेस में किया गया कार्य निकाल लिया। सबसे पहले हमने क्या कर लिया, तीनों प्रोसेस में किया गया कार्य निकाल लिया। अब तीनों प्रोसेस में किया गया कार्य निकालने के बाद हम क्या निकालेंगे, कुल कार्य निकालेंगे। तो इसलिए कुल कार्य, इसलिए कुल किया गया कार्य निकालें तो कुल किया गया कार्य W equal to W one plus W two minus W three minus W four होगा। क्यों होगा, डब्ल्यू थ्री डब्ल्यू फोर को हमने माइनस क्यों किया, क्योंकि डब्ल्यू थ्री डब्ल्यू फोर क्या है, संपीड़न है, तो प्रसार में कार्य पॉजिटिव होता है और संपीड़न में निगेटिव होता है, इसलिए हमने दोनों को पॉजिटिव लिया और इन दोनों को क्या ले लिया, निगेटिव ले लिया। दैट इक्वल, यहां से रिलेशन से देखो कि डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू, यहां पर ये डब्ल्यू टू और डब्ल्यू थ्री का वैल्यू किसका किसका वैल्यू बराबर है, देखो ये डब्ल्यू फोर का वैल्यू और डब्ल्यू टू का वैल्यू, डब्ल्यू टू का वैल्यू उतना ही है और डब्ल्यू फोर का वैल्यू, तो टू और फोर कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो यहाँ पर टू और फोर कैंसिल आउट हो जाएंगे क्योंकि दोनों का वैल्यू आपस में बराबर है। डब्ल्यू टू डब्ल्यू फोर से कैंसिल आउट हो जाएगा और हमको यहाँ पर मिल जाएगा क्या, W one minus W two, जो कि एक्चुअल में क्या है, Q one minus Q two है। ये कुल किया गया कार्य हो जाएगा। इस प्रकार से इस कुल किया गया कार्य की सहायता से हम यदि इसकी दक्षता निकालें तो इसलिए इस कार्नो इंजन की जो दक्षता होगी ईटा इक्वल टू हमको मालूम है कि वो होता है W upon Q one, W upon Q one, और डब्ल्यू हमने निकाल लिया है Q one minus Q two, तो Q one minus Q two upon Q one, तो दोनों में अलग अलग डिवाइड कर दें तो ईटा इक्वल टू क्या है, one minus Q two upon Q one, ठीक है। Therefore eta equal to one minus Q two upon Q one, ये हो जाएगा। दैट इक्वल वन माइनस, अब क्यू टू और क्यू वन के वैल्यू को पुटअप करो, क्यू वन क्यू टू को वैल्यू को पुट करेंगे, क्यू वन क्या है, R T one log V two upon V one, R T one, R T one log V two upon V one, और इसका वैल्यू है R T two log V three upon V four, that equal, यहाँ से दोनों आर कैंसिल आउट हो जाएगा और eta equal to one minus, ये आर तो कैंसिल आउट हो गया, आर कैंसिल हो गया तो क्या मिलेगा अपने को, T one log V two upon V one upon T two log V three upon V four, ये हो जाएगा रिलेशन नंबर फाइव। ये जो रिलेशन आया है रिलेशन नंबर फाइव, इसके बाद हम कैलकुलेशन को आगे दूसरे पार्ट में लेके जाएंगे। इसको हाफ पार्ट हुआ मान के चलो, बहुत बड़ा डेरिवेशन है। आप लोग को पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि नेक्स्ट क्लास में आपको कार्नो साइकिल पढ़ाने वाला हूं, तो कार्नो साइकिल का डेरिवेशन बहुत बड़ा है। आज के क्लास में आपको यही तैयार करना है, ये लास्ट टॉपिक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब यहाँ पर देखो हम इसको सॉल्व करेंगे तो log V two upon V one log V three upon V four को वैल्यू निकालेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास दो रुद्धोष्म ग्राफ है, एक बार पीछे जाके देखो आप, दो रुद्धोष्म ग्राफ है, एक रुद्धोष्म ग्राफ है बीसी, एक रुद्धोष्म ग्राफ आपको बीसी दिख रहा है और दूसरा रुद्धोष्म ग्राफ है क्या, डीए, बीडी और डीए। ये देखो एक रुद्धोष्म ग्राफ क्या है, बीडी और डीए। तो क्या होगा, दोनों में हम निकालते हैं। सबसे पहले रुद्धोष्म ग्राफ बीसी के लिए, बीसी के लिए तो यहाँ पर एक बहुत महत्वपूर्ण फार्मूला आपको ध्यान में रखना है कि इसका जो टेम्परेचर, रुद्धोष्म के लिए टेम्परेचर का जो वॉल्यूम के साथ में रिलेशन होता है वो होता है T V to the power gamma minus one, T V to the power gamma minus one, ये गामा है ना, equal to constant होता है। ये फार्मूला याद रखना। रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए P V to the power gamma equal to constant होता है, आपको मालूम है, लेकिन यदि इसको टेम्परेचर वॉल्यूम में चेंज किया जाए तो इतना होता है। अब यहाँ पर देखो, चूंकि रुद्धोष्म ग्राफ बी सी है तो बी बिंदु पर इसका जो कोफिशिएंट होगा वह सी बिंदु पर के बराबर होगा। तो देयरफॉर इसको हम क्या लिख सकते हैं, बी पॉइंट पर। तो बी पॉइंट पर टेम्परेचर क्या है, टी वन है बी पॉइंट पर, और वॉल्यूम क्या है, वी टू है। तो T one V two to the power gamma minus one equal to, ये सी पॉइंट पर कितना है, सी पॉइंट पर हम देखें तो टेम्परेचर टी टू है और वॉल्यूम हो चुका है कितना, V three, V three to the power gamma minus one हो जाएगा। ये बी पॉइंट के लिए है, ये सी पॉइंट के लिए है, दोनों बराबर क्यों होंगे, क्योंकि ये कांस्टेंट होता है रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए, इसलिए दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे। यहां से इन दोनों को सॉल्व किया जाए और दैट इंप्लाइज यहां से हम निकाल लेते हैं V two upon V one का वैल्यू। अभी इसको ऐसे ही रहने दो, अभी इसको ऐसे ही रहने दो, उसके बाद हम सॉल्व करेंगे, अभी सॉल्व नहीं करते इसको, ठीक है। इसके बाद हम दूसरा रुद्धोष्म ग्राफ है अपने पास, तथा बहुत बड़ा डेरिवेशन है, बहुत पेशेंस के साथ तैयार करना। रुद्धोष्म ग्राफ क्या है, डीए, डीए के लिए यदि हम रुद्धोष्म ग्राफ डीए के लिए बात करें तो वहां पर क्या होगा, देखो डी पॉइंट पर, डी पॉइंट पर टेम्परेचर कितना हो चुका है, डी पॉइंट पर टेम्परेचर हो जाएगा ए बी सी डी, ठीक है, और ए पॉइंट पर डी पर टी टू होगा, और वहां पर देखो डी पर टेम्परेचर टी टू है और pressure volume V four, P four V four four है, तो ये हो जाएगा V four to the power gamma minus one equal A point पर T one V one to the power gamma minus one. ये दो रिलेशन अपने को यहाँ से मिलेंगे। ये दो रिलेशन आप मिलने के बाद हम क्या कर सकते हैं, या तो यहाँ से T one upon T two का वैल्यू निकाल लेना था, या सॉल्व करने के कई तरीके हैं, इसमें इसको अपन भाग दे सकते हैं। वैसे ये आपको लिए ज़्यादा आसान रहेगा। चलो यहाँ से T one upon T two का वैल्यू निकाल लेता हूँ मैं, T one upon T two, तो T one upon T two का वैल्यू इधर ट्रांसफर करेंगे तो V three upon V two, ये हो जाएगा V three upon V two और whole power gamma minus one, ये हो जाएगा। ध्यान देना, टी टू को इधर ट्रांसफर किया, वी टू को उधर ट्रांसफर किया, तो V three upon V two होगा, दोनों का पावर सेम है तो कंबाइंड पावर कर दिया। वैसे यहाँ से भी यदि हम T one upon T two का वैल्यू निकालें तो T one upon T two, देखो इधर ट्रांसफर कर रहा हूँ, ये इधर हो जाएगा तो ये हो जाएगा V four upon V one का whole power gamma minus one, इस प्रकार से हो जाएगा। अब इन दोनों संबंध को आप देखो तो दोनों संबंध को आप ध्यान से देखो, यह T one upon T two का वैल्यू है और ये T one upon T two का वैल्यू ये है, तो दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो दोनों को आपस में बराबर कर दिया जाए। नेक्स्ट स्लाइड में करता हूं मैं।
तो इसलिए हम क्या लिख सकते हैं, देयरफॉर क्या है इधर V three upon V two, V three upon V two का whole power gamma minus one equal, और ये क्या है V four upon V one, V four upon V one का whole power gamma minus one. That implies, अब इनका एडजस्टमेंट ऐसा करो कि हमको जो प्रूफ करना है उसमें देखो V two upon V one एक साथ है और V three upon V four एक साथ है, तो V two upon V one को एक साथ अपन कंबाइन कर लें, V two upon V one को, तो V two upon V one को एक साथ कंबाइन करना है तो we to को इधर ट्रांसफर करता हूं मैं इधर, तो वो हो जाएगा V two upon V one का whole power gamma minus one, V two को इधर ट्रांसफर किया तो वी फोर को इधर करूंगा तो हो जाएगा V three upon V four का whole to the power gamma minus one. Therefore taking log, अब इसका हमने लाग ले लिया, तो जब दोनों तरफ का लाग लेंगे तो log V two upon V one to the power gamma minus one equal to, इधर भी लाग ले लेंगे तो log V three upon V one का whole power gamma minus one ये होगा। That implies log m to the power n, n log m होता है, तो इसको हम बाहर लिख सकते हैं गामा माइनस वन, ये हो जाएगा log V two upon V one equal to, ये भी हो जाएगा gamma minus one log V three upon V four. बहुत बड़ा डेरिवेशन है, आपको अच्छे से तैयार करना होगा। Gamma minus one gamma minus one दोनों तरफ से कट जाएगा और दोनों के कटने के बाद हमको यहाँ पर क्या मिल जाएगा, देखो यहाँ पर हमको मिल जाएगा log V two upon V one equal to log V three upon V four, ये मिलेगा। अब रिलेशन नंबर फाइव को देखो, ये relation number relation number five relation number five में हमने ये प्रूफ कर दिया है, ध्यान देना कि इतना जो वैल्यू है log V two upon V one log V three upon V four के बराबर हमने प्रूफ कर दिया, दोनों को बराबर प्रूफ कर दिया तो आपस में कट जाएंगे और बन जाएगा eta equal to one minus T one upon T two. ठीक है, तो यहाँ पर देखो ये दोनों को हमने बराबर प्रूफ कर दिया, तो सीधा लिख सकते हैं देयरफॉर, इसलिए समीकरण किससे, पांच से, समीकरण पांच में इस वैल्यू को पुटअप करें तो ईटा इक्वल टू मिल जाएगा one minus T one upon T two, और ये होता है कार्नो इंजन की दक्षता, ये कार्नो इंजन की दक्षता है। यदि आपको क्वेश्चन में प्रूफ करने के लिए बोले तो इसको आप प्रूफ कर सकते हो। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये क्वेश्चन इसी तरह से आता है। कार्नो इंजन किसे कहते हैं, कार्नो इंजन की दक्षता की गणना करो। एक बार मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूं, ध्यान से सुनते जाओ।
ये कार्नो इंजन का मैंने बताया, कार्नो इंजन में फोर प्रोसेस होते हैं, ए से बी, बी से सी, सी से डी और डी से ए। ये एक साइक्लिक है, ये चक्रीय प्रक्रम है, मतलब साइकिल कंप्लीट होने के बाद अपने प्रारंभिक स्थिति में आ जाता है। ए से बी तक समतापी प्रसार है, समतापी प्रसार में किया गया कार्य ये होता है। फिर बी से सी तक रुद्धोष्म प्रसार है, रुद्धोष्म प्रसार में किया गया कार्य ये होता है। ये कार्य का गणना हमने इसके पहले वाले लेक्चर में आपको कराया था। इसके बाद देखो फिर हमने निकाला समतापी संपीड़न, ये निकाला, उसमें किया गया कार्य, फिर रुद्धोष्म संपीड़न में किया गया कार्य निकाला, फिर कुल कार्य निकाला। ये दो पॉजिटिव दो निगेटिव, क्योंकि ये प्रसार है, ये दोनों संपीड़न है। अब we to का वैल्यू we four के बराबर है, दोनों कट गए, सॉरी डब्ल्यू टू का ना, और W one W two minus हो गया, क्यू वन इसको कहते हैं, इसको क्यू टू कहते हैं। यहाँ से हमने दक्षता निकाल लिया। अब दक्षता के लिए हमने फार्मूला अप्लाई किया तो ये हमको मिल गया। अब क्यू वन क्यू टू और क्यू टू का वैल्यू हम यहाँ पर पुटअप किए तो ये हो गया R T one log V two upon V one upon R T one log R T two log V three upon V four. Clear. इसके बाद हमने उसको कंटिन्यूअस सॉल्व किया। देखो एक मिनट, क्यू टू का value R T one log V two, यहाँ पर वैल्यू गलत पुट कर दिया क्या मैं, एक मिनट सॉरी देखता हूँ ना। क्यू टू का वैल्यू है, अरे तभी फार्मूला उल्टा आ रहा है, R T two log V three upon V four, R T two log Q two का value R T two log V three upon, उल्टा पुटअप कर दिया पूरा, क्या ध्यान था मेरा। चलिए इसको मैं करेक्ट करता हूँ, यह टी वन नहीं है टी टू है, T two log V three upon V four, तभी फार्मूला उल्टा आ गया, T two log V three upon V four. इसी में करेक्ट कर रहा हूँ भाई, ध्यान देना, जो आप में से ध्यान दे रहा होगा उसको अजीब लगा होगा। क्यू वन के जगह क्यू टू का वैल्यू पुट कर दिया, क्यू टू के जगह क्यू वन का वैल्यू पुट कर दिया, ये हो जाएगा T one log V two upon V one. ठीक है, बस ये वन टू का मिस्टेक हो गया, इसको सुधार देता हूँ मैं, बाकी तो सही है। तो ये हो जाएगा आर तो आर कैंसिल आउट हो गया, और T two log V three upon V four upon T one log V two upon V one, ये होगा। बाकी प्रॉब्लम नहीं है, बाकी सही है, बाकी हमने सब सही निकाला है, बस यहीं पर उल्टा पुट कर लिया था वैल्यू को, इसीलिए यहाँ पर वैल्यू को जब मैं पुटअप किया, दोनों को तो हमने बराबर प्रूफ ही कर दिया, यहाँ पर ये दोनों तो बराबर प्रूफ ही होंगे, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट में जब हम वैल्यू पुटअप करेंगे तो बस क्या आएगा, देखो वहां पर ऊपर में टी टू है, ये ऊपर में टी टू है, नीचे में टी वन है। तभी मैं सोचूं final equation T one upon T two कैसे आ गया, ये आता है T two upon T one.
फाइनल इक्वेशन याद रहे तो आप अपना मिस्टेक पकड़ सकते हैं। तो eta equal to one minus T two upon T one आएगा। ओके, तो ये इसका फाइनल इक्वेशन है कार्नो इंजन का। V three upon V four Q two है, ठीक है। बस वैल्यू पुटअप करने में मैं गड़बड़ कर दिया था ना, ये Q two V two upon V one. Okay ठीक है, तो ये है हमारा कार्नो इंजन और कार्नो इंजन की दक्षता का फार्मूला। इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक और है जिसको कंप्लीट कर लिया जाए, वो है प्रशीतक, मतलब रेफ्रिजरेटर। नेक्स्ट टॉपिक है प्रशीतक, रेफ्रिजरेटर। आपको मालूम है रेफ्रिजरेटर तो हर कोई यूज करता है, है ना। तो आप लोग को पूरा इसके बारे में पता है कि रेफ्रिजरेटर क्या होता है। रेफ्रिजरेटर क्या करता है? कार्यकारी पदार्थ की सहायता से, ये एक ऐसा उपकरण है जो कार्यकारी पदार्थ की सहायता से, कार्यकारी पदार्थ की सहायता से आपको मालूम है कि इसमें फ्रीयान या अमोनिया गैस भरा जाता है फ्रिज में, तभी वो काम करता है। कार्यकारी पदार्थ की सहायता से उष्मा को, उष्मा को निम्न ताप की वस्तु से, निम्न ताप की वस्तु से उच्च ताप की वस्तु में स्थानांतरित करता है। पूरा लिख ही दिया मैं, स्थानांतरित करता है। इसका मतलब क्या हुआ, हमको मालूम है कि उष्मा हमेशा, उष्मा हमेशा उच्च ताप से निम्न ताप की ओर प्रवाहित होती है, लेकिन रेफ्रिजरेटर एक ऐसा उपकरण है जो कार्यकारी पदार्थ की सहायता से, महत्वपूर्ण वर्ड है, क्या करता है, उष्मा को निम्न ताप की वस्तु से उच्च ताप की ओर प्रवाहित करता है, ये रेफ्रिजरेटर करता है। इसीलिए हम फ्रिज के अंदर किसी वस्तु को डालते हैं तो ठंडा हो जाता है, क्योंकि वह कार्यकारी पदार्थ का हेल्प लेके हीट को रूम में ट्रांसफर कर देता है। जिस कमरे में रेफ्रिजरेटर रखा जाता है वो कमरा इसीलिए गर्म हो जाता है, क्योंकि उष्मा बाहर निकलता है उससे। ठीक है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है, यदि किसी कमरे में फ्रिज रखा हुआ है और फ्रिज के डोर को ओपन करके छोड़ दिया जाए तो कमरे का ताप घटेगा कि बढ़ेगा?
तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, सोचते हैं कि फ्रिज को खोल देंगे तो ठंडा ठंडा हवा बाहर निकलेगा तो कमरा ठंडा हो जाएगा। ऐसा नहीं है, फ्रिज के दरवाजे को खोल दोगे आप तो कमरा गर्म हो जाएगा, क्योंकि उसको ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा और वो कमरे को ज़्यादा हीट रिलीज करेगा। यदि वो ठंडा करता तो एसी लगवाने का जरूरत ही नहीं था, फ्रिज को अपन कमरे में ला के खोल देते हैं, गर्मी के दिन में रूम ठंडा हो जाता है ना। तो ऐसा नहीं होता। ये है इसका कॉन्सेप्ट। और इसका जो कार्यकारी गुणांक होता है, कार्यकारी गुणांक बोलते हैं, जैसे वहां पर दक्षता निकाले हैं वैसे कार्यकारी गुणांक होता है beta equal to T two upon one T two T one होता है, ठीक है। तो कार्यकारी गुणांक का भी फार्मूला आप याद कर लेना। इसका इसका कार्यकारी गुणांक को हम बीटा कहते हैं, जो इसकी वर्किंग इफिशियंसी होती है, जो कार्य करने की इसकी क्षमता होती है, उसको हम बीटा कहते हैं, बीटा कहते हैं। तो टी टू अपान ये होता है, उल्टा काम करता है, T two upon T one minus T two होता है, ठीक है। ये T two upon T one minus T two होता है, ये फार्मूला आप ध्यान रखना। और अल्फा और बीटा में यदि हम रिलेशन देखें, कई बार इसमें से क्वेश्चन आता है एग्जाम वगैरह में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, अल्फा और बीटा में संबंध, इसी एक लाइन से इन दोनों में संबंध भी बन जाता है। तो डायरेक्ट मैं संबंध आपको बता रहा हूँ। अल्फा और बीटा में जो संबंध होता है वह यह होता है, beta equal to one minus eta, beta equal to one minus eta upon eta होता है। ये फ्रिज के कार्यकारी गुणांक और ईटा क्या है, कार्नो इंजन की दक्षता। तो फ्रिज के कार्यकारी गुणांक और कार्नो इंजन की दक्षता में ये रिलेशन होता है, ठीक है। तो ये कंप्लीट हो गया, इसे हम कहते हैं रेफ्रिजरेटर। इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक आपको इस चैप्टर में और पढ़ना होता है, दो लाइन का स्टेटमेंट, वो है उष्मागतिकी का उष्मागतिकी का द्वितीय नियम, जो कि वास्तव में गिनती के हिसाब से तीसरा है, क्योंकि पहला नियम हमने शून्यवा नियम पढ़ा, पहला नियम हमने शून्यवा नियम पढ़ा, फिर दूसरा नियम हमने प्रथम नियम के नाम से पढ़ा, और ये तीसरा नियम है जिसको हम द्वितीय नियम के नाम से पढ़ते हैं। और एक लाइन के स्टेटमेंट है, क्लासियस का कथन है, फ्रानहापर का, कई साइंटिस्ट का इसमें कथन है, लेकिन आपको उससे कोई मतलब नहीं, आप सीधा एक लाइन में समझो। बिना कार्यकारी पदार्थ की सहायता से उष्मा को निम्न ताप की वस्तु से उच्च ताप की वस्तु में स्थानांतरित नहीं किया जा सकता। यह इस, इस नियम का सरल शब्दों में एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। बिना कार्यकारी पदार्थ की सहायता के, लिख दूं क्या मैं आपको, मेन कथन वही है, बिना कार्यकारी पदार्थ की सहायता से। क्यों फ्रिज में हम कार्यकारी पदार्थ यूज कर रहे हैं ना, तो फ्रिज उसके दायरे से बाहर हो गया। ये बोलता है बिना कार्यकारी पदार्थ, बिना कार्यकारी पदार्थ की सहायता के उष्मा को सहायता के उष्मा को निम्न ताप की वस्तु से, यह सरल शब्दों में ही इसलिए मैं इसको लिखा दे रहा हूं, उष्मा को निम्न ताप की वस्तु से उच्च ताप की वस्तु में प्रवाहित नहीं किया जा सकता। डिजिटल बोर्ड में क्या है ना, राइटिंग जुड़ जाता है कभी कभी। चलो देखो क्या बताया मैंने, बिना कार्यकारी पदार्थ की सहायता के उष्मा को निम्न ताप की वस्तु से उच्च ताप की वस्तु में प्रवाहित नहीं किया जा सकता, क्योंकि मालूम है हमेशा उष्मा उच्च ताप की वस्तु से निम्न ताप की वस्तु की ओर प्रवाहित होता है। ये ताप और उष्मा में स्टार्टिंग में मैंने आपको पढ़ाया था। तो बिना कार्यकारी पदार्थ की सहायता से उष्मा को निम्न ताप की वस्तु से उच्च ताप की वस्तु में प्रवाहित नहीं किया जा सकता, लेकिन कार्यकारी पदार्थ को यूज किया जाए तो किया जा सकता है, जिसे हम फ्रिज कहते हैं, अभी मैंने आपको पढ़ाया। तो यहाँ पर हमारा थर्मोडायनेमिक्स का चैप्टर कंप्लीट होता है। और आपको फिर मैं एक बार याद दिला दूं कि हमने 11th क्लास का स्टार्टिंग से क्लास स्टार्ट कर दिया है 2023 सेशन के लिए, जो कि हमारा LIVE CLASS में चल रहा है। और इस क्लास में मैं आपको जो पेंडिंग मेरा पहले का टॉपिक है उसको कवर करा रहा हूँ, ठीक है। जिनको जरूरत है इसका वो जो आगे 11th पढ़ चुके हैं, बाकी आप LIVE CLASS में आइए। और 11th क्लास को हमने बिगनिंग से स्टार्ट किया है। Okay, thank you, thank you so much.